BJP राज्यसभा सांसद कृष्णलाल पंवार का कांग्रेस पर वार। हरियाणा न्यूज से खास बातचीत के दौरान प्रहार किया है। कांग्रेस पार्टी चार धड़ों में बटी हुई है, कृष्णलाल पंवार ने कहा है। हुड्डा, शैलजा, सुरजेवाला, किरण खुद को सीएम दावेदार बताते हैं। कांग्रेसियों ने अपनी पार्टी ही नहीं संभाल पाई है। कांग्रेस प्रभारी के निष्पक्ष चुनाव वाले बयान पर भी उन्होंने निशाना साधा। हरियाणा में हर चुनाव निष्पक्ष ही होता है, कृष्णपाल पवार, कृष्णलाल पंवार ने कहा। और इसके साथ ही राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर भी उन्होंने बयान दिया। प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम देश में दीपावली की तरह मनाया जाएगा।
भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में 10 की 10 लोकसभा सीट जीतने का दावा करती है और वहीं कांग्रेस आम आदमी पार्टी के साथ सीट शेयरिंग को लेकर बैठकें कर रही है। किस प्रकार से बैठकें हों, किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी का दावा है, उसी पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ कृष्णलाल पंवार साहब मौजूद हैं, राज्यसभा सांसद हैं। सर आप आ, सर सबसे पहले तो जिस प्रकार से आप लोग दावा कर रहे हैं, वहीं कांग्रेस और आम आदमी पार्टी सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत कर रही है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ये कहते हैं कि हमें जो है जरूरत नहीं किसी साथी की, हम अकेले चुनाव लड़ने में सक्षम हैं, और वहीं आम आदमी पार्टी की बात की जाए तो वो पांच सीट मांगते हुए नजर आ रहे हैं।
इसके लिए भारतीय जनता पार्टी जैसे भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बारे में आप कह रहे हैं उनका भी हम सक्षम हैं, और दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी को गठबंधन की बात करते हैं तो इसका मतलब ये पार्टी में कोई दम नहीं है, पार्टी टूटी हुई है। हरियाणा के अंदर जिस प्रकार से चार दिशाएं हैं, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, हर दिशा के अंदर इनके मुख्यमंत्री के दावेदार हैं। भूपेंद्र सिंह हुड्डा है, कुमारी शैलजा है, रणदीप सुरजेवाला है, किरण चौधरी है, अन्य कई लोग हैं। तो इसलिए जब आपस में इनका कोई तालमेल नहीं है तो कैसे हरियाणा प्रदेश में सरकार बनाएंगे। निश्चित तौर पर हरियाणा में 10 की 10 लोकसभा की सीट हम दोबारा फिर जीतेंगे और हरियाणा प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की बार तीसरी बार फिर रिपीट करेगी और केंद्र में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2024 में फिर प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं, क्योंकि पूरे देशवासी उनकी कोई बात पर विश्वास करते हैं।
कहीं ना कहीं सर एक चीज और दीपक बावरिया से हमारी कल खास बातचीत हुई थी, उनकी तरफ से कहा गया कि हरियाणा में फ्री एंड फेयर यानी निष्पक्ष चुनाव होता है तो हम 10 की 10 सीट जीत जाएंगे। तो उनका मानना है कि हरियाणा में निष्पक्ष चुनाव नहीं होता लोकसभा में, इस प्रकार की वो बातें करते हुए नजर आए। कैसे देखते हैं सर उनकी बात?
हरियाणा प्रदेश ऐसा प्रदेश है, छोटे से छोटा चुनाव, बड़े से बड़ा चुनाव, चाहे लोकसभा है, चाहे विधानसभा है, चाहे पंचायती राज के चुनाव है, कभी कोई दंगे फसाद नहीं होते। बिल्कुल हर मतदाता अपना मत का प्रयोग करता है। तो हरियाणा में इस प्रकार का कभी स्टेजी बनी नहीं है, ना बन पाएगी, क्योंकि आपस में भाईचारा है, भाईचारे से चुनाव होता है। लेकिन प्रजातंत्र है, किसको सरकार के लिए चयन करते हैं वो मतदाताओं का अधिकार है।
प्रदेश अध्यक्ष उदयभान भी एक बात कहते हुए नजर आ रहे हैं, 10 से 12 ऐसे विधायक हैं, मौजूदा विधायक सरकार में, जो उनके संपर्क में हैं। आपकी नजर में इस प्रकार का कोई विधायक जो भारतीय जनता पार्टी से परेशान हो जाना चाहता हो?
बिल्कुल निराधार बातें हैं। पहले उदयभान जी अपनी पार्टी को तो संभाल लें। उदयभान जी का जो मैंने नाम गिनाए हैं, भूपेंद्र सिंह हुड्डा को छोड़कर क्या कभी कोई नेता उनका नाम लेता है? जब खुद पार्टी के लोग उनका सम्मान नहीं करते तो कैसे वो प्रदेश के अंदर सरकार बनाएंगे? कांग्रेस पार्टी टूटी हुई है, क्योंकि आज हरियाणा प्रदेश में जितनी लड़ाई है आपके सामने है, एक दूसरे की बात को सुनने को तैयार नहीं है।
अंतिम सवाल रहेगा सर, 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा राम मंदिर की की जा रही है, पूरा देश धूमधाम से इस कार्यक्रम में आ, को बनाने में लगा हुआ है। वहीं कांग्रेस की अगर बात की जाए तो उनकी तरफ से आ, जो है निमंत्रण अस्वीकार कर लिया गया। उनका कहना है कि आरएसएस और BJP का ये राजनीतिक कार्यक्रम है, हम इस कार्यक्रम से दूरी बनाएंगे।
कांग्रेस पार्टी की नीति है, कोई भी अच्छा काम करे तो उसका विरोध करते हैं। पूरे हिंदुस्तान की जो 500 साल से राम मंदिर के निर्माण को लेकर हर व्यक्ति के मन में था कौन कब राम मंदिर बनेगा, कौन व्यक्ति बनाएगा, लेकिन देश में अधिकतर राज कांग्रेस पार्टी ने किया है, लेकिन उन्होंने कभी राम मंदिर का नाम तक नहीं लिया। प्रधानमंत्री को हम धन्य करते हैं जिन्होंने अयोध्या में उनकी पूरी टीम ने राम मंदिर का निर्माण करा और 22 तारीख के लिए पूरे हिंदुस्तान के लोग इंतजार में हैं और दिवाली की तरह पर्व के तौर पर इस दिन को मनाएंगे और देशवासियों की जो 500 साल पुराने जो इंतजार था वो समाप्त हो जाएगा।
शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए। बिल्कुल देखिए, राम मंदिर का जो प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम है पूरे देश में दिवाली की तरह मनाने की बात यहाँ कृष्णलाल पंवार साहब करते हुए नजर आ रहे हैं और वहीं कांग्रेस पर कटाक्ष इनकी तरफ से किया गया है। कैमरामैन दिनेश के साथ मैं रवि कालीरमन, Haryana News, दिल्ली।